Hello students, welcome back to my channel Kirti Tiwari social science corner. और कैसे हैं आप सब? कल हम कौन सा डे सेलिब्रेट कर रहे हैं? यस राइट, फादर्स डे। कल फादर्स डे है। सबको पता है कि जून के थर्ड संडे को हम फादर्स डे सेलिब्रेट करते हैं और इस बार जो थर्ड संडे है वो कल यानी कि 20 जून को है। तो सबसे पहले आप सबको फादर्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और कुछ लाइनें हैं जिनकी मैं शुरुआत करती हूँ। सभी फादर्स को डेडिकेटेड हैं ये लाइंस और उम्मीद करती हूँ कि जो मैं इसके बारे में बताऊँगी आप सबको पसंद आएगा। मेरे होठों की हंसी मेरे पापा की बदौलत है, मेरे होठों की हंसी मेरे पापा की बदौलत है, मेरी आँखों में खुशी मेरे पापा की बदौलत है, मेरी आँखों में खुशी मेरे पापा की बदौलत है। पापा किसी खुदा से कम नहीं, पापा किसी खुदा से कम नहीं, क्योंकि मेरी ज़िंदगी, क्योंकि मेरी ज़िंदगी की सारी खुशी मेरे पापा की बदौलत है। HappyFather'sDay. एंड अब हम स्टार्ट करते हैं कि फादर्स डे को सेलिब्रेट करने की परंपरा कहाँ से आई, किसने इसकी शुरुआत करी। तो कुछ स्टोरीज़ हैं, छोटी-छोटी स्मॉल स्मॉल स्टोरीज़ हैं जिनके बारे में हम जब पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि अच्छा एग्जैक्टली ये रीज़न था, इस वजह से फादर्स डे की स्टार्टिंग हुई या इस कंट्री ने सबसे पहले फादर्स डे को सेलिब्रेट किया, राइट। तो सबसे पहले हम स्टोरी देखते हैं, एक स्मॉल स्टोरी है सोनेरा डोड की, राइट। सोनेरा डोड जब बहुत छोटी थी तभी उनकी माँ की डेथ हो गई थी और उनकी माँ की डेथ हो गई तो उनके फादर थे विलियम स्मार्ट। उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोनेरा डेट का बहुत अच्छे से आ, मतलब बहुत अच्छे से उनकी पेरेंटिंग करी और उनको अपनी मम्मा की कमी कभी भी नहीं महसूस होने दी। तो जब सोनेरा डोड थोड़ी बड़ी हुई तब उनको लगा, उनके दिल में यूं ही ख्याल आया कि हम फादर्स डे क्यों ना एक दिन कोई फादर्स के लिए क्यों नहीं रख लेते हैं, क्यों एक कोई स्पेशल डे हम फादर्स के लिए नहीं रखते हैं। तो उनके दिमाग में ये चीज़ आई और फिर 19 जून 1910 को first time Father's Day celebrate किया गया, राइट। 19 जून 1910 को first time Father's Day celebrate किया गया। फिर उसके बाद क्या हुआ, 1924 में अ, अमेरिका के प्रेसिडेंट थे उस समय थे कॉल्विन कोली। उन्होंने क्या किया था, उन्होंने फादर्स डे पे अपनी एक तरह से सहमति दी। ठीक है कि हाँ ठीक है, आप लोग फादर्स डे को सेलिब्रेट करना चाहते हो तो मेरी तरफ़ से कोई भी आ, मतलब मना ही नहीं है और आप लोग फादर्स डे को क्या कर सकते हैं, सेलिब्रेट कर सकते हैं। फिर 1966 में अमेरिका के ही प्रेसिडेंट थे लिंडन जॉनसन, राइट, उन्होंने जून के थर्ड संडे को फादर्स डे सेलिब्रेट करने के लिए ऑफिशियली अनाउंस किया। ऑफिशियली अनाउंस ऐसे किया कि आप आप लोग क्या हैं, जून के आ, मतलब थर्ड संडे को सब लोग क्या करेंगे, फादर्स डे सेलिब्रेट करेंगे। वो ये उन्होंने ऑफिशियली अनाउंस किया। और साथ में क्या किया कि अमेरिका में क्या होता है कि फादर्स डे वाले दिन क्या है कि वहाँ पे हॉलीडे डिक्लेयर किया गया है कि जिस दिन फादर्स डे होगा उस दिन वहाँ पर हॉलीडे रहेगा। वैसे भी अगर इंडिया में हम देखें तो जून के थर्ड संडे, संडे तो वैसे ही हमारे यहाँ हॉलीडे ही रहता है, राइट, तो वो डिक्लेयर किया गया। फ़िलहाल क्या हुआ कि पूरे वर्ल्ड में, ठीक है, क्या होने लगा, इसको सेलिब्रेट किया जाने लगा और इंडिया में भी धीरे धीरे ये चीज़ें कस्टम आ गए। तो यहाँ के लोगों को भी लगा, अच्छी चीज़ लगी कि हाँ भाई फादर्स के लिए, फादर्स का अपना एक वजूद होता है, जहाँ माँ बच्चे को पाल कर बड़ा करती है, माँ अपना पूरा जी जान लगा देती है अपने बच्चे में, वहीं फादर्स भी अपनी पूरी जान लगा देते हैं, उनका वजूद होता है। जिनके फादर्स नहीं होते हैं वो उनसे आप पूछिए, ठीक है, कि वो क्या फील करते हैं। तो फादर्स डे पे क्या है कि सभी फादर्स को एक तरह से हम ये सम्मान देते हैं, जितने भी फादर्स हैं उन सबको सम्मान देते हैं, ऑनर करते हैं। और इसीलिए बच्चे क्या करते हैं, कहीं कोई गिफ्ट देते हैं अपने पापा को, कोई अपने पापा के लिए कार्ड्स बनाता है। अब आजकल स्कूलों में भी इतना ज़्यादा इसका आ, मतलब आ, प्रचलन हो गया है कि स्कूल्स में भी एक्टिविटी कराई जाती है, फादर्स डे आ रहा है तो उस पर बच्चों को कहीं कार्ड बनाना है, कहीं कोई गिफ्ट बनाना है, इस तरह से ये हमारे कस्टम में भी अब ये आ गया है और हम सब बहुत अच्छे से फादर्स डे सेलिब्रेट करते हैं। तो अब क्या है कि सबको पता होना चाहिए कि फादर जो हैं वो कितनी मेहनत करके अपने बच्चों के लिए सब कुछ करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं और अपने बच्चों की खुशी के लिए अपनी खुशियों तक का वो क्या करते हैं, सरवाइव कर देते हैं, उनको त्याग तक देते हैं। तो एक ये स्टोरी हो गई हमारी कौन सी, सोनेरा डोड की, तब इन्होंने स्टार्टिंग करी। एक और सेकंड स्टोरी है, वो सभी फादर्स के ऑनर के लिए है। एक्चुअली में हुआ क्या था कि जब अमेरिका में फर्स्ट टाइम क्या हो रहा था, फेयरमॉन्ट सिटी थी, उसका वर्जीनिया स्टेट था, वहाँ पर ये फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया फिफ्थ जुलाई 1908 को। कैसे सेलिब्रेट किया गया था, क्योंकि वहाँ पर क्या हुआ था, एक कोयला खदान थी, वहाँ पे विस्फोट हो गया था, वहाँ पे विस्फोट हो गया था जिसमें कि बहुत सारे 360 मेंस वो ख़त्म हो गए थे, उनकी डेथ हो गई थी। तो उसमें से बहुत सारे सभी बच्चे जितने थे 360 मैन के बच्चे जो थे वो क्या हो गए थे, अनाथ हो गए थे। तो उनको फादर्स की कमी ना हो, इसके लिए भी फादर्स डे को वहाँ पर सेलिब्रेट किया गया। तो कुछ दो तीन स्टोरीज़ हैं जिनकी वजह से हम देखते हैं कि फादर्स डे कब से सेलिब्रेट किया गया और अब उसका बहुत ज़्यादा प्रचलन बढ़ता जा रहा है। तो ये अच्छा है कि हमारे फादर्स को एक ये सम्मान करने का अच्छा तरीका है। वैसे तो सभी दिन मम्मी पापा सभी के होते हैं, गुरु के होते हैं, लेकिन एक एक पर्टिकुलर डे इसलिए मनाते हैं कि हम उनको इस चीज़ को उस दिन रियलाइज़ करा दें कि हाँ आप मेरे लिए, वैसे भी मतलब सभी के पापा सभी के लिए बहुत इम्पोर्टेंट रोल अपना प्ले करते हैं, सभी के आइडियल होते हैं सभी के पापा, लेकिन फिर भी हम लोगों ने एक दिन रखा है, सारे पापाओं को समर्पित है ये दिन। तो चलते चलते मैं कुछ लाइंस और कहना चाहूँगी, वो भी फादर्स को ही डेडिकेटेड हैं। तो वो कुछ लाइनें हैं, धरती सा धीरज दिया और आसमान सी ऊंचाई दी, धरती सा धीरज दिया आसमान सी ऊंचाई दी, ज़िंदगी को तरस के, ज़िंदगी को तरस के खुदा ने ये तस्वीर बनाई है, ज़िंदगी को तरस के खुदा ने ये तस्वीर बनाई है, हर दुख खुद बच्चों का खुद पे वो सह लेते हैं, हर दुख खुद बच्चों का खुद पे वो सह लेते हैं, उस भगवान की जीवित प्रतिमा को हम पिता कहते हैं, उस भगवान की जीवित प्रतिमा को हम पिता कहते हैं। HappyFather'sDay to all of you. Thank you very much. Bye bye, take care.